नमस्कार मेरे प्रिय छात्रों, मैं पवन सर आप सभी का स्वागत और अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आज की क्लास में आप लोग को हम ये बताने वाले हैं दोस्तों बीजगणित की जो सबसे महत्वपूर्ण स्वरसामिका होती है वो क्या होती है। क्योंकि बहुत सारे छात्रों का ये कमेंट आया था सर कि थोड़ा बीजगणित के जो महत्वपूर्ण स्वरसामिकाएँ हैं उसको बता दें ताकि एग्जाम के आने से पहले वो सभी देख ले तो आने वाले एग्जाम में आप लोग को बहुत ही समझ में आ जाएगा। दोस्तों अगर हम बात करें ये सभी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण ये स्वरसामिका है और यहाँ से भी क्वेश्चन बहुत सारे बनाए जाते हैं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना और आपको पूरी तरह से आज समझ में आ जाएगा कि स्वरसामिका कैसे लिखी जाती है और इसके कैसे सूत्र याद करते हैं। और मैं आपको बताऊंगा एक बिल्कुल शानदार ट्रिक के साथ इसको बताऊंगा कि आप कभी भी इसको भूल नहीं सकते हैं। तो चलिए दोस्तों देखते हैं वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखना और आपको समझ में जरूर आएगा। तो देखिए लिखा है आपका पहला जो स्वरसामिका लिखा है ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो दोस्तों ए प्लस बी का जो होल स्क्वायर का सूत्र होता है वो आपका होता है ए का square plus A B square plus A two A B होता है। ठीक है, या अगर हम बात करें इसी को आप इस तरह से भी लिख सकते हो। देखिए ए स्क्वायर प्लस में two A B, two A B plus क्या लिख सकते हैं बी स्क्वायर। इस तरह से भी आप इसको क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगर दूसरा, तो दूसरा हमारा लिखा है ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो इसका जो सूत्र होता है ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर फिर माइनस क्या होता है भाई टू ए बी। तो इसी तरह से इसको भी आप लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं A square minus A two A B और प्लस क्या होता है बी स्क्वायर। ये भी आप इसको लिख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट अगर वर्गांतर का जो सूत्र बनता है इसे वर्गांतर का formula बोलते हैं। ये आपका जो सूत्र होता है दोस्तों ए प्लस बी एक कोष्टक में होता है, अगले कोष्टक में होता है ए माइनस ए बी होता है। ए माइनस क्या होता है बी होता है। या इसी को आप लोग ऐसे भी याद कर सकते हैं। ठीक है भाई, ए माइनस बी अगले कोष्टक में ए प्लस क्या होता है बी। तो ये सूत्र आपके स्वरसामिका याद करने के सबसे बढ़िया ट्रिक है। ठीक है, यदि ऐसे ही सूत्र अगर आप लोग याद कर लेते हैं तो बहुत मज़ा आएगा। ठीक है, हर एक क्लास में आप लोग को बहुत समझ में आएगा। चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं, A square plus B square का सूत्र क्या होता है। दोस्तों इसका जो सूत्र होता है ए प्लस बी का whole square minus A two A B होता है। ठीक है, अगर फिर बात करें एक और इसी का सूत्र बनता है वो बनता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर और प्लस क्या बनता है, टू ए बी बनता है। ठीक है, तो ये इस तरह से आपके वर्गांतर और वर्ग के सूत्र आपको मिल गए। ठीक है, अब बात करते हैं हम क्यूब की। अब बात करते हैं दोस्तों किसकी, क्यूब की। तो जो क्यूब का सूत्र होता है वो आपका क्या होता है, जरा देखते हैं। ए प्लस बी का होल क्यूब का सूत्र होता है A cube plus B cube plus A three A B bracket में होता है ए प्लस क्या होता है, बी होता है। ए प्लस क्या होता है, बी होता है। इस तरह से आपने देख लिया ए प्लस बी का होल क्यूब बराबर A cube plus B cube plus three A B bracket में ए प्लस क्या होता है, बी होता है। ठीक है, बात करें दोस्तों अगला ए माइनस बी का होल क्यूब, तो ए माइनस बी का होल क्यूब का सूत्र होता है A cube minus B cube minus three A B कोष्टक में ए माइनस क्या होता है, बी होता है। ठीक है, चलिए ये आपको समझ में आ गया। चलिए देखते हैं हमारा अगला सूत्र क्या होता है। दोस्तों अगला सूत्र आपका लिखा है वर्गांतर का सूत्र लिखा है, सॉरी क्यूब का लिखा है A cube minus B cube. दोस्तों A cube minus B cube का जो सूत्र होता है ये होता है ए माइनस बी, अगले कोष्टक में होता है A square plus A A B plus क्या होता है, बी स्क्वायर होता है। या अगर हम बात करें इसी को आप और कैसे याद कर सकते हैं, इस तरह से भी लिख सकते हैं। इसको लिखेंगे ए माइनस बी का होल क्यूब, ये बहुत पूछता है, प्लस में थ्री ए बी कोष्टक में ए माइनस क्या होता है, बी होता है। ठीक है, तो सबसे इंपॉर्टेंट ये भी फार्मूला आपके बनते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अगला बात करते हैं। A cube plus B cube बराबर होता है ए प्लस बी एक कोष्टक में, अगले कोष्टक में होता है A square minus A A B plus क्या होता है, बी स्क्वायर। ठीक है, या अगर इसके आगे हम बात करें तो इसको ऐसे भी लिखते हैं ए प्लस बी का होल क्यूब, ठीक है, माइनस में थ्री ए बी कोष्टक में ए प्लस क्या होता है, बी आपका सूत्र होता है। क्लियर दोस्तों, समझ में आ रहा है? वीडियो दोस्तों अगर पसंद आ रही तो आप लोग लाइक और शेयर जरूर करते रहिए। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं हमारा सूत्र क्या बनता है। वो आपका जो A plus B plus C का होल क्यूब बराबर क्या होता है। दोस्तों यहाँ से हम बात करें तो इसका होता है A cube plus B cube plus A C cube minus A three A B C, three A B C. अगर हम और दोस्तों यहाँ से अगर बात करें तो यहाँ एक और फार्मूला निकल के आता है, जहाँ पर होता है जहाँ A plus A B plus A C बराबर क्या होता है, जीरो होता है। ए प्लस सी बराबर क्या होता है, जीरो। यदि हम दोस्तों यहाँ पर इसका मान जीरो कर दें और इसको पक्षांतर कर दें तो यहाँ से एक सूत्र आपका और क्या बन जाएगा, वो आपका बनेगा A cube plus B cube plus A C cube बराबर क्या बन जाएगा, थ्री ए बी सी। यहाँ से भी ये फार्मूला आप याद कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों आप लोग को ये समझ में आ गया। चलिए और आगे चलते हैं, तो हमारा square A plus B plus C का जो होल स्क्वायर सूत्र बनता है वो आपका क्या बनता है, इसको भी देख लेते हैं। ठीक है, ये सभी फार्मूले बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूले होने वाले हैं। देखिए इसके बराबर होता है A square plus B square plus C square plus A two A B plus A two B C plus A two C A, ये आपका सूत्र होता है। ठीक है, फिर हम बात करें आगे A plus B minus C का होल स्क्वायर क्या होता है, तो ये होता है आपका A square plus B square plus A C square. इधर देखिए अगर इसका हम गुणा करें तो प्लस क्या हो जाएगा, टू ए बी, फिर माइनस से B C, two B C minus two C A, ये आपका सूत्र बन जाएगा। ठीक है, चलिए अगला बात करें, नेक्स्ट अगला फार्मूला हमारा क्या होगा वो आप लोग देखें। तो ये होता है A minus B plus C का होल स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर प्लस में B square plus A C square minus में two A B, two A B minus two B C plus का टू सी ए, ये आपका सूत्र होता है। ठीक है, फिर लास्ट वाला जो सूत्र हमारा होता है वो क्या है, देखिए A minus B minus C का होल स्क्वायर बराबर होता है A square plus B square plus A C square minus A two A B plus में two B C minus two C A. दोस्तों ये आपका फार्मूला होता है। दोस्तों यदि इन फार्मूलों को आप लोग तैयार कर लेते हैं तो मैं आपको बता रहा हूँ कि कोई भी अगर राइटर की किताब देखते हैं या कोई भी प्रकाशन किताब देखते हैं या आप किसी भी क्लास में हैं तो आप लोग इन सूत्रों को, सूत्र के माध्यम से आप उनके सवालों को क्या कर सकते हैं, हल कर सकते हैं जरूर। ठीक है, यदि वीडियो दोस्तों पसंद आई तो प्लीज़ ज़रूर लाइक और शेयर ज़रूर करना। ठीक है, यदि ऐसे ही मोस्ट क्वेश्चन इम्पोर्टेंट सवाल आप लोग को चाहिए तो उसके लिए भी आप लोग प्लीज़ सेशन और कमेंट जरूर करिए। तो दोस्तों बस आप लोग अपनी पढ़ाई ऐसे ही लगातार मेंटेन करते रहिए और अच्छी से तैयारी करिए। मैं बता रहा हूं कि बहुत जल्द ही आप लोग अच्छे नंबर से पास होंगे और आपकी तैयारी भी बेहतर ज़रूर होगी। ठीक है, तो दोस्तों बस इतना ही आज के लिए, मिलेंगे फिर और एक नए नेक्स्ट क्लास के साथ। तब तक सभी छात्रों को मैं पवन सर बहुत बहुत दिल से थैंक्स देता हूँ।